दोस्तो आज आप सभी के लिए फिर एक फ्रेस्क कमाल का मज़ेदार और नौलेजवल वीडियो लेके आ चुके हैं इस वीडियो में आप सभी को बताएंगे कॉमन सर्कुलेशन के 50 पैसे के कीम्टी सिक्कों के बारे में कौन कौन से वो सिक्के 50 पैसे कीम्टी है कैसे और कहां से खरीदोगे या फिर कैसे और कहां उसे सेल करोगे एक एक चीज़े डिटेईल रुपे बताने वाला है वीडियो बिल्कुल मज़ेदार होने वाला है काफी अन तक देखेगा अभी जग को चीज़े समझ में आएंगे नहीं तो आपको चीज़े समझ में नहीं आएगा क्योंकि सिक्को और फिर नोर्टों को सेल करना है या फिर क्यालेक्शन के लिए खरीदना है तो आपको उसके बारे में डेटेल्स जानकारी होना बेहद ज़रूरी है तो आज हम लेके आचुके हैं इस अपिशोड में 50 पैसे के common circulation के कीमती सिक्कों के बारे में जो की आज सभी के लिए काफी जादा knowledgeable वीडियो है वीडियो सुरू करेंगे, वीडियो सुरू करने से पहले आप सभी से गुजारिस करेंगे निवस्नमाटिक के हर सही ख़वरों से हम इस अपडेट आने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए बैल आइकन को प्रेस करिएगा, साथी वीडियो को एक लाइक कर दिजेगा और वीडियो के सेर करेंगे अपने दोस्तों के साथ वाट्साप फेज़ूक पर हर जगह पर ताकि जिसके पास भी 50 रुपीज के कॉइंस रखे हैं 50 पैसे का जो कॉइंस रखे हैं उन तक वीडियो पहुचे और वो भी अपने उन 50 पैसे के चिलर्स में से आप जो रहर सिक्का है जो खीमती से के उसको निकालबाएं चीकर और साथ ओरी क्मेंट सीकोण में जरूरwegen का अवलेवल है यह चीज हमें कमेंट सेक्शियं में जरू से आप लोग लिख के बता दिएगा तीकिंगे 50 पैसे के कॉइन्स जो है वह बहुत सारे धलाई हुए थे बहुत सारे मिंट हुए थे बारत के लगवग जो की बना था यानि कि 50 पैसे के copper nickel धातू के वी coins से और stainless steel यानि कि feratic stainless steel जो है FFS धातू उसका भी coin धला था लेकिन हम बात करेंगे सिर्फ copper nickel के मिसर धातू से जो 50 पैसे coins धले थे वो तो copper nickel के मिसर धातू से जो coin धले थे वो basically दो design में धाला गया था coin के detail में जाएंगे उससे पहले आप सभी से एक request है कि आप लोग video के comment section में अपना mobile number kindly enter ना करें तो अब हम लोग time waste किये वीडियो का और चलेंगे लेकिन उससे पहले आप से request करेंगे कि video को अभी तक लाइक न बात करूंगा तो उसमें दो design मिल्ट हुआ था दो design release किये गए थे copper nickel धातू में तो वो दोनों design के बारे में discuss करेंगे क्या price है कौन सा year का ये चीज़े बाते करेंगे कि हर year का जो हर year में मिल्ट हुआ है वो सभी coin rare नहीं होगा उस सभी coin कीमती नहीं होगा तो कौन से year का coin rare है या फिर कीमती है ये चीज़े आप लोग note down कर लो तभी चीज़े आप सभी को समझ में आएगा otherwise आपको चीज़े समझ में नहीं आएगा स्क्रिन पर आप से भी को देखने को मिल रहा होगा copper nickel के जो धातों के मिस्ट नादों से जो coin बना था उसमें ये coin सबसे पहले धलाई हुआ था comment हुआ था यानि कि आपको बता दें 50 पैसे की copper nickel धातों के coin का design में मतलब दो design में ढला था आप देखिए पहला design आपको screen पर दिख रहा होगा 1972 का आपको ये coin दिख रहा होगा इस coin की अगर हम लोग details की बहुत साइड details की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह का design आपको देखने को मिल रहा होगा coin के एक हिस्से में असोक emblem का बहुत बड़ा सा असोक emblem बनाया हुआ है उसके left side में हिंदी में लिखा हुआ है भारत और उसके just right side में English में लिखा हुआ है इंडिया वहीं coin के दूसरे हिस्से की बात करें बीच में 50 denomination जो की काफी बड़े संख्या में लिखा हुआ है just उसके उपर हिंदी में पैसे लिखा हुआ है और just right side में English में पैसे लिखा हुआ है और जो 50 denomination है उसका just नीचे इसका minting year 1972 देखने को मिल रहा होगा तो कुछ इस तरह का design में यह 50 पैसे का पहला कॉइन मिंट किया गया था ठीक है अब देखिये कोपर निकल के मिस्ट रधातु में यह कॉइन 1972 से लेके 1983 तक ढाले गया थे यानि कि जो पहला design हमने बताया 1972 से लेके 1983 तक इस कॉइन को मिंट किया गया था और यह कॉइन बॉंबे कलकता और हैदरवाद मिंट द्वारा मिंट किया गया था यानि कि तीन मिंट द्वारा बॉंबे कलकता और हैदरवाद मिंट द्वारा जो पहला design का कॉइन था उसको मिंट किया गया था और इस कॉइन की अगर हम लोग बात करें वेट की तो पांच ग्राम इसका वजन है वहीं अगर बात करें इ से कर जो कॉइन से वो चलन में बरतमा नहीं है लेकिन सरकार दुवारा इसे डी मॉनेटाइज नहीं किया गया यानि कि अभी वी इसके पास लीगल टेंडर है अगर आप किसी को पचास पैसे दे रहो तो वो लेने के लिए मना नहीं कर सकता है क्योंकि सरकार ने इस कॉइन को अभी तक डी मॉनेटाइज नहीं किया है तो देखिए अगर इस तरह के सिक्के आपके पास हैं तो आप लोग देख ले कि उसमें से 1978, 1980 और 1983 के सिक्के बहुत महंगे होता है यानि कि यह 72 से लेके 1983 तक ढला था लेकिन सभी यह का कोईन महंगे नहीं है महंगा कोईन है 1978, 80 औ कॉलकता मींट का है तो उसका कीमत है 75 से लेके 750 रुपे तक देखिए अगर 1980 की का कॉइन कोकता मिंट ढ़ा ज़ाला गया आप सबीके पास दौशा कीमत है 75 से लेके 750 रुपीज तक अब दूशा कोईन की मिंट दौ मर्क मेंतिंग्यर है उसके नीचे अगर कोई मिंट मार्क नहीं है तो आप समझव लो कि वो कॉलकाता मिंट द्वारा ढाला गया 25 कीमत यो सिक्क ऑ przede erot मिंट में ट्वर नअकला गया था और इसका कीमत है 500 रुपय तक को मिंटम से महंगा कोई नीचे कोई मिंट मार्क अगरणी कि अब कुम ayuda के मिंट करने के लिए कोई के मिंट यर के जेश्ट नीचे अगर डाइमौड मिंट मार्क है तो वो समझ लो कि बॉंबे मिंट द्वारा रिलीज किया गया है और बॉंबे मिंट वरा ढला गया यह 50 पैसे कसे कोई का बरतमान मार्केट प्राइस से 2,000 रुपए तक जी हां विल्कुल सही सुना इस कोईन का प्राइस है पुरे 2,000 रुपए तक तो यह था हमारा पहला जो 50 पैसे का डिजाइन है जो की 1972 से 1983 तक रिलीज किया गया था इसके डिटेल्स और कितने प्राइस है यह अब हम चलेंगे जो दूसरे डिजा 90 तक ढाले गए थे यानि की दूसरा डिजाइन आप लोग स्क्रीन पर देख रहे होगे यह डिजाइन काफी अट्रेक्टिव है पहले से काफी ज़्यादा चेंज किया गया यह भी कॉपर निकल धातू से ढाला गया ठीक है कोईन की दोनों साइज आप लोग दोनों साइड देख सकते हैं किस तरह का है डजयन इसका एक साइड स्वक्क हैं उसके लेखस भारत हंदी में उसके राइट साइड इंडिया इंग्लिस में लिखा हुआ है का फो मिंट मार यह कॉइन का फिजिकल ओबर व्यू उपर से देखने में किस तरह से लग रहा है अब देखे डिटेल्स की अगर हम बात करें तो कॉपर निकल मिस्र धातु में यह कोई 1984 से 1990 तक ढाले गया थे यह सिक्का बॉंबे मिंट कॉलकता मिंट हैदरबद मिंट नौइडा मिंट और टियागो मिंट जो की कोरिया का है इसके द्वारा ढाला गया था यानि की पूरे पांच मिंट द्वारा इस कोईन को ढाले गया थे 1984 से लेके 1990 तक अब देखे सभी यहर के कोईन्स महंगे नहीं है रेयर नहीं है अब इस डिजाइन के सिक्का कोरिया में 1985 में ठाला गया था वैसे कलिए 1985 में कोईन्स की टेमांड इतनी बढ़ गई कि हमारे देश के चारों मिंट द्वारा इसको पूरा नहीं किया जा सका था इस बज़े से 1985 में कोरिया का ट्यागो मिंट द्वारा बहुत जादा 50 पैसे कोईन्स रिलीज किया गया था इस बज़े से 1985 के जो कोईन है वो बिलकुल कॉमन सर्कुलेशन में है क्यों आप सब पता होगा सिक्कों की रेरिटी डेपेंड करता है उसके कितना जादर रिलीज क्या गया कितना जैन्य ज्यादा धुक्राइः किया गया इस तरसे 1985 का इन का फिर कामन है तो बोलगिंती नहीं है इन शिकू का अगर हम बात करें वलजन का तो ये 5 Grand W SMITH का इस कोईनाता है । साइज की बात करें तो 24 mm इसका साइज है मेटल इसमें कॉपर निकल इस्तमाल हुआ था और सेप इसका सर्कूलर है इन कोईन में से अगर हम बात करें 1989 का हैदराबाद मिंट का कोईन अगर आप सभी के पास है तो यह काफी जदा महेंगा है और बरतवान इसका मार्केट प्रा करोगे अगर आपके मिंट मैं यह जो है उसके जस्ट नीचे यान कि 1989 जो लिखा उसके नीचे स्टार मिंट में मैं को देखने को मिल रहोगा तो आप लोग समझ लोग कि हैदराबाद में मिंट किया गया है और उसका कीमत आपको 15 रुपय तक मिल सकता है 1986 का बांबेम का कोईन के मिंट एर के जश्ट नीचे अगर डाइमोंड मिंट मार्क आपको देखने को मिल रहा है तो यह कोईन काफी रहर है और यह बॉम्बे मिंट का है और यह आपको दिला सकता है अगर सबसे महंगा कॉइन है 1988 का नॉइडा मिंट का और 1988 का अगर आप सभी के पास है तो बरतमान इसका मार्केट प्राइस दस हजार रुपए से उपर चल रहा है मरुधर ऑक्षन में यह कॉइन 15,000 से 20,000 रुपए तक उसका मार्केट प्राइस वह फिक्स किया गया तो इस बज़े से 1988 का नॉइडा मिंट का जो कॉइन है यह काफी रेर है अब आपको बता दे नॉइडा मिंट का पहचान आप कैस और यह इसका वरतमान मार्केट प्राइस , 1988 का नॉइडा मिंट का जो 50 पैसे का कॉइन है इसका मार्केट पैस बरतमान चल रहा है दस हजार से भी ऊपर तो यह कुछ पचास पैसे के दो मिंट क्या गयाgrund की में ऑर बत किये हैं ॉसके यह हमने सब्सक्राइब आप सभी को उसका present market price भी बताया है तो ये सारे चीज आप लहवी के सामने हमें रखा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो एक like जरूर करिएगा काफी ज़्यादो knowledge वेल वीडियो था ये और साथ ही आप सभी को पता दे आने वाले टाइम में जो भी options होंगे उन options में जाके इस तरह के coins को आप easily sell या फिर buy कर सकते हैं तो यहीत आच्छी वीडियो में अगर वीडियो जारूर सभी पसंद आया तो वीडियो को like share करिएगा